जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आपका Patwari का एग्ज़ाम हो गया या नहीं, कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपका एग्ज़ाम हो गया है तो अपने स्कोर जरूर कमेंट कीजिएगा आप सभी इस वीडियो पे, और आपका नेक्स्ट टारगेट एग्ज़ाम क्या है आप सभी कमेंट जरूर करें। दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके यहाँ पे हम बात करें कि ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ Patwari का हिंदी, दोस्तों यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपका आगे आने वाला फॉरेस्ट रेंजर, जेल प्रहरी, एमपीएसआई कोई भी एग्जाम आप टारगेट करके चल रहे हैं तो आप सभी के लिए यहाँ पे ये देखिए तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, सभी क्वेश्चन को कीजिए कि कितने क्वेश्चन आप करेक्ट कर पा रहे हैं खुद से। चलिए शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे है, आपसे पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि शिक्षित जो शब्द आपको यहाँ पे दिख रहा है, शिक्षित शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। दोस्तों आप सभी को पता है कि जो उपसर्ग आता है वो आपके शब्द के शुरुआत में लगता है और जो प्रत्यय आता है शब्द के अंत में लगता है। अब शिक्षित अगर आप देखेंगे कि शिक्षित शब्द में कौन सा प्रत्यय है तो अंत में क्या जुड़ा हुआ है आपके इत प्रत्यय। छित मत कीजिएगा, छित कोई प्रत्यय नहीं होता है, इत प्रत्यय होता है। ठीक है, शिक्षित में अगर हम देखें तो कौन सा प्रत्यय होगा दोस्तों, इत प्रत्यय हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option first. Next important question दोस्तों आप सभी की स्क्रीन पे है कि इनमें से कौन सा शब्द जो भाववाचक संज्ञा नहीं है, जिससे एक भाव आपको देख, अब भाव आपके समझ में आए, जैसे संपन्नता हो गया, जीवंतता, समृद्धि, साहित्य, तो कौन सा इनमें से भाव वाचक संज्ञा आपके देखे कि नहीं है दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों साहित्य। साहित्य अगर हम बात करें तो आपके भाववाचक संज्ञा नहीं है। बाकी अगर हम बात करें संपन्नता का अगर आपके देखें तो एक भाव प्रतीत हो रहा है, जीवंतता अगर हम देखें, समृद्धि अगर हम बात करें तो आपके एक भाववाचक संज्ञा है, पर साहित्य जो है ना आपका भाववाचक संज्ञा में नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे है, खुद से करने का प्रयास कीजिएगा। रत्नाकर का सही संधि विच्छेद क्या होगा और आपको कमेंट करके बताना है कि कौन सी संधि होगी आपके रत्नाकर में, कौन सी संधि होगी आपके रत्नाकर में, कमेंट सभी के आने चाहिए। दोस्तों आपके रत्नाकर का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा रत्न धन आकर। क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो आप सभी ने किया है ऑप्शन फर्स्ट। कौन सी संधि होगी एक बार कमेंट करके बताइएगा। रत्नाकर में अगर हम देखें कौन सी संधि होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन आपके Patwari के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं कि आपके अगर हम बात करें कि कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, सोम, निशाकर, शशि या दिवाकर, कौन सा इनमें से चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है दिए गए ऑप्शंस में से। राइट आंसर है आप सभी का दोस्तों। अगर हम देखें चंद्रमा का कौन सा नहीं है ये आपको बताना था, तो दिवाकर तो आपके देखें तो चंद्रमा का आपके नहीं है, ठीक है। किसका है आपका दिवाकर, दिवाकर किसका पर्यायवाची है, कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन का आंसर जो आपसे पूछे जाए। इससे होगा क्या कि आपकी जो चीज़ें हैं ना वो आप एक आप माइंड पे आपके आएंगे और आप उसे देखते ही देखते आप कमेंट करेंगे, ठीक है। इसीलिए मैं क्वेश्चन आपसे ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ, ठीक है। तो आपको दिवाकर बताना है कि किसका पर्यायवाची है, क्योंकि चंद्रमा का पर्यायवाची आपके नहीं है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों कि दुष्कर शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। अब मैंने आपको बताया कि उपसर्ग जो है ना वो शब्द के शुरुआत में लगता है, ठीक है, शब्द के शुरुआत में लगता है दुष्कर। और दुष्कर शब्द में अगर हम देखें कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है, तो आप सभी को ध्यान रखना है कि दुष कौन सा उपसर्ग हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे दुष उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है, दुष कर, ठीक है। तो दुष अगर हम देखें क्या हो जाएगा दोस्तों, दुष आपका उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पौराणिक शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग प्रयोग हुआ है दोस्तों। और आपको पता है कि प्रत्यय हमेशा आपके कहाँ पर लगता है, अंतिम में लगता है, शब्द के लास्ट में लगता है। और पौराणिक में अगर हम देखें पौराणिक, ठीक है, तो एक प्रत्यय हो जाएगा। कौन सा प्रत्यय हो जाएगा दोस्तों, पौराणिक में अगर हम बात करें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, तो आपका एक प्रत्यय हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने है, बताइएगा कि दाल और रोटी में कौन सा समास है। दाल और रोटी कौन सा समास है आपके, राइट है आप सभी का। दाल और रोटी अगर हम देखें तो आपको पता है कि द्वंद्व समास, जब जहाँ पे आपको योजक चिन्ह देखने को मिलता है और आपके इनके बीच में अगर हम देखें तो जैसे कि आप जब से पढ़ेंगे जैसे कि दाल और रोटी, तो जब और आए या आए, जब ऐसे आपके अवयव देखने को मिलते हैं आपको, तो ऐसे जब प्रतीक आपको देखने को मिलते हैं वो द्वंद्व समास यहाँ पे हो जाएगा आपके। क्या हो जाएगा दोस्तों, द्वंद्व समास आपका हो जाएगा यहाँ पे अगर हम बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं। हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं, इनके प्रकार आप सभी को बताना है। तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है कि हिंदी में अगर हम बात करें तो एक वचन और बहुवचन, ठीक है, एक वचन और बहुवचन अगर हम देखें तो दो बहुवचन होते हैं आपके, ठीक है। हिंदी में अगर हम देखें वचन के कितने प्रकार होते हैं, ये आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने है, लिंग की दृष्टि से अगर हम बात करें दही क्या है आपके, दही स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, नपुंसकलिंग है, उभयलिंग है। दोस्तों दही क्या है, इसके लिए एक ट्रिक होती है दोस्तों, आपको बोल के देखना है कि दही होता है या दही होती है, होता है या होती है, ये एक आपके लिए शॉर्ट ट्रिक है, आप इसे खुद से बोलेंगे, ठीक है। अगर होती है तो स्त्रीलिंग आएगा, अगर होता है तो आपके पुल्लिंग आएगा। तो आप सभी को पता है कि दही क्या होता है, दही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आपको क्या हो जाएगा, पुल्लिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पुल्लिंग आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। ये आप ट्रिक याद रखेंगे, आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आप करेक्ट करके आएंगे, ठीक है, जो आपके स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से है। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है इनमें से? ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है दोस्तों, आप सभी को पता है कि ज्योत्सना जो लिखा जाता है ना, ज्योत्सना जो आपके लिखा जाता है, अगर हम बात करें सेकेंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, ज्योत्सना जो है ना आपके इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, सेकेंड ऑप्शन आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ज्योत्सना इस तरह से लिखा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि जिसका कोई शत्रु पैदा नहीं, जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ हो उसे हम क्या कहते हैं? अजानुबाहु, अजात शत्रु, अज्ञात शत्रु या अज्ञात पूर्व। जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ हो उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों? उसे हम कहेंगे अजात शत्रु। उसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों? अजात शत्रु बोलते हैं, जिसका कोई शत्रु ही पैदा नहीं हुआ हो। ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे दोस्तों? उसे हम बोलेंगे अजात शत्रु बोलेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि बादल का पर्यायवाची क्या नहीं है आपके इनमें से? जलद, नीरद, वरिधि, मेघ। बादल का पर्यायवाची क्या नहीं है आपके इनमें से दोस्तों? आप सभी को आंसर करना है। और आपको पता है कि वरिधि जो होता है ना आपके, वारिधि जो होता है ना आपके, आपके बादल का पर्यायवाची नहीं है। बाकी अगर हम बात करें जलद, नीरद, मेघ, ये सभी बादल के पर्यायवाची अगर हम देखें तो यहाँ पे हो जाएंगे। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों, हम यहाँ पे इस क्वेश्चन पूछा गया है, आपके प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा वाक्य सही है, और इसके आगे जो ऑप्शन है हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो यहाँ पे दिया गया बैल और बकरी घास चरती। तो दोस्तों आपका यहाँ पे दिया गया था बैल और बकरी घास चरती हैं, या बैल और बकरी घास चरते हैं, या बैल और बकरी घास चरता है, या बैल और बकरी घास चर रही हैं। तो जब आप सही सही से प्रोनाउंस तो आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि बल और जो बैल, सॉरी बैल और जो बकरी है ना वो घास चरते हैं, ये एक सही आपके अर्थपूर्ण आपको कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए तो आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संघ की भाषा और लिपि कौन सी है? संघ की भाषा और लिपि अगर हम देखें तो कौन सी है दोस्तों? तो आप सभी को पता है कि हिंदी भाषा है और लिपि जो है ना आपके दोस्तों, लिपि जो है ना आपके देवनागरी लिपि है दोस्तों। लिपि जो है ना आपकी कौन सी है, आपको याद रखना देवनागरी लिपि है आपके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। जो क्रिया अभी हो रही है, जो क्रिया अभी हो रही है उसे हम क्या कहेंगे? संदिग्ध वर्तमान, संदिग्ध भूत, अपूर्ण वर्तमान या सामान्य वर्तमान। दोस्तों आप सभी को पता है कि जो क्रिया, जो कार्य आप अभी कर रहे हैं, यानी कि जो क्रिया अभी हो रही है उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम अपूर्ण वर्तमान बोलेंगे, यानी कि वह अगर हम देखें तो अभी पूर्ण नहीं हुआ है, अपूर्ण वर्तमान बोला जाएगा जो क्रिया अभी हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। हिंदी में इस्तेमाल होने वाले जो उर्दू शब्दों को बहुवचन बनाने के लिए प्राय किस भाषा के प्रत्यय लगाए जाते हैं? हिंदी में इस्तेमाल होने वाले जो उर्दू शब्द हैं उनको अगर हम देखें बहुवचन बनाने के लिए प्राय किस भाषा के प्रत्यय लगाए जाते हैं? दोस्तों आप सभी को याद रखना है कि हिंदी, हिंदी भाषा के प्रत्यय आपके लगाए जाते हैं। ठीक है, तो आप सभी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर हम देखें कि हमें ऋषि मुनियों की संतान होने का अभिमान है, गर्व है, दर्प है या घमंड है, क्या हो जाएगा? हमें ऋषि मुनियों की संतान होने का अगर हम देखें तो गर्व होना चाहिए। ठीक है, हमें ऋषि मुनियों का संतान होने का गर्व होना चाहिए, ठीक है। तो आप सभी का भी आंसर करेक्ट आंसर है। हिंदुस्तानी भाषा का रूप क्या हो जाएगा इनमें से? दक्षिणी हिंदी, संस्कृति, संस्कृतनिष्ठ हिंदी, ब्रज अवधि का मिश्रित रूप या हिंदी उर्दू मिश्रित रूप। दोस्तों हिंदुस्तानी भाषा का रूप क्या हो जाएगा आपसे पूछा गया है, तो आपको याद रखना है हिंदी उर्दू मिश्रित रूप। क्या हो जाएगा? हिंदी उर्दू मिश्रित रूप अगर हम देखें हिंदुस्तानी भाषा का रूप आपके हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी के सामने कि अपभ्रंश में कितने स्वर मौजूद थे आपके? अपभ्रंश में स्वरों की संख्या कितने स्वर मौजूद थे दोस्तों आप सभी से पूछा गया है, और एक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके यहाँ पे सामने है। और आप सभी को याद रखना है कि जो अपभ्रंश में स्वरों की संख्या है वो आठ है आपके, ठीक है। अपभ्रंश में पूछा गया जो आपके स्वर कितने मौजूद थे, तो वो थे आपके, इनकी संख्या जो थी आपके आठ थी, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों कीजिएगा कि आहा तुम्हें पाकर कितना आनंद आ रहा है, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह बताना है। और आप सभी को पता है दोस्तों कि जहां पे आपको दिखे ऐसे शब्द आहा, अरे, ये जब आपको ऐसे शब्द दिखते हैं दोस्तों आप क्या आंसर करते हैं? ये ऐसे शब्द हैं दोस्तों, इसे अगर हम देखें तो इंग्लिश में आप अगर हम बात करें तो एक्सक्लेमेटरी बोलते हैं, बट अगर हम देखें हिंदी में हम इसे विस्मयादिबोधक बोलते हैं, ठीक है, विस्मयादिबोधक चिन्ह है, ठीक है। यहाँ पे ये शब्द है ना आहा तुम्हें पाकर कितना आनंद आ रहा है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे? विस्मयादिबोधक आप करेंगे आंसर। अगला प्रश्न कीजिएगा दोस्तों, यहाँ प्रदर्शित वस्तुओं को छूना मना है, किस प्रकार का वाक्य है? संकेतवाचक है, निषेधवाचक है, विधानवाचक वाक्य है, प्रश्नवाचक वाक्य है। कि यहाँ पे जो प्रदर्शित वस्तुएं हैं उन्हें छूना मना है, तो क्या कर रहे हैं आप सभी? निषेधवाचक, निषेधवाचक, छूना मना है आपके, ठीक है, तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न कीजिएगा दोस्तों, कौन सा शब्द बहुवचन है? बहुवचन में कौन सा शब्द, जैसे माता, प्राण, लड़का, किताब। दोस्तों आप सभी को पता है, जैसे शब्द हो गए हस्ताक्षर, शब्द हो गए हस्ताक्षर, ये क्या है? सदैव बहुवचन के रूप में प्रयोग होता है। प्राण जो है ना दोस्तों, प्राण ये सदैव बहुवचन के रूप में प्रयोग होता है, प्राण जो है सदैव बहुवचन के रूप में प्रयोग होता है। प्रश्न है हमारा यहाँ पे 23 कि नश्वर का विलोम क्या हो जाएगा? नश्वर का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है कि नश्वर का जो विलोम हो जाएगा ना आपके शाश्वत हो जाएगा, ठीक है। विलोम बताना था और नश्वर का विलोम हो जाएगा दोस्तों शाश्वत, क्योंकि नाशवान, निरंतर, चिरायु ये सभी अगर हम देखें तो एक तरह से इसके विलोम नहीं है, पर शाश्वत जो है ना इसका विलोम हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न जो है हमारा यहाँ पे अर्जुन का आपको पर्यायवाची बताना है और वो हम नेक्स्ट स्लाइड में करने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को यहाँ पे देखना है कि अर्जुन का पर्यायवाची क्या हो जाएगा। केशव, राधे, साथी, पार्थ अगर आपसे दिया जाए तो पार्थ हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों? पार्थ हो जाएगा इसका पर्यायवाची। नेक्स्ट है गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा दोस्तों? तो वही सेम ट्रिक लगाना है आपको, होता है या होती है बोल के देखना है, जो आपको सही प्रतीत हो। अगर होती है आपको सही लग रहा है उसमें तो आपको यहाँ पे स्त्रीलिंग करना है, और अगर आपके होता है तो पुल्लिंग, ठीक है। तो गीदड़ का स्त्रीलिंग यहाँ पे बताना है, देखना नहीं है, बताना है क्या हो जाएगा दोस्तों। गीदड़ का जो स्त्रीलिंग हो जाएगा ना आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ये नहीं देखना था कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग या पुल्लिंग है, यहाँ पे ये देखना था कि क्या होगा इसका स्त्रीलिंग। देखिए साकार का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों, दृश्यमान, निराकार, स्थूल या चिरायु। तो आप सभी को पता है कि साकार का विलोम हो जाएगा दोस्तों निराकार। साकार का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों, निराकार हो जाएगा साकार का विलोम। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों अग्नि का पर्यायवाची क्या होगा, अग्नि का पर्यायवाची उम्दा, चोरवा, कृशानु या दीप्ति। दोस्तों अग्नि का पर्यायवाची हो जाएगा कृशानु। क्या हो जाएगा दोस्तों, अग्नि का पर्यायवाची हो जाएगा कृशानु हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कृशानु हो जाएगा, ठीक है। अगला है हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या प्रत्यय। शब्दों का दोस्तों जो लिंग निर्धारण होता है हिंदी में वो होता है संज्ञा के आधार पर। किसके आधार पर होता है दोस्तों, संज्ञा के आधार पर होता है शब्दों का निर्धारण, लिंग का निर्धारण, ठीक है। नेक्स्ट है निरामिष का विलोम क्या हो जाएगा, सामिष हो जाएगा, निराहार हो जाएगा, स्वल्पाहार हो जाएगा या आहार हो जाएगा। दोस्तों निरामिष का विलोम हो जाएगा सामिष। क्या हो जाएगा दोस्तों, निरामिष का विलोम हो जाएगा सामिष, ठीक है। तो निरामिष का विलोम हो जाएगा दोस्तों सामिष, ठीक है। नेक्स्ट है अश्व का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, वैश्वानर, धनंजय, तुरंग या पागा। अश्व, अश्व का पर्यायवाची आपसे पूछा गया दोस्तों, तो अश्व का पर्यायवाची अगर आपसे पूछा जाए तो आप सभी को याद रखना है तुरंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तुरंग। अश्व का पर्यायवाची हो जाएगा दोस्तों तुरंग, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट यहाँ पे है जो अगला प्रश्न है कि मैंने एक विकलांग बालक को पैर से लिखते देखा तो दंग रह गया, कौन सा वाक्य हो जाएगा? सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, इनमें से कोई नहीं। मैंने एक विकलांग बालक को पैर से लिखते देखा तो दंग रह गया, अगर हम देखें तो ये एक मिश्र वाक्य हो जाएगा, ठीक है, मिश्र वाक्य हो जाएगा यहाँ पे अगर हम देखें, आप सभी का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का आपको चयन करना है और पहला ऑप्शन आपको दिया गया है अपराध। अपराध होता है या होती है, देखिए एक बार दोस्तों यहाँ पे अगले ऑप्शन है अध्याय, स्वदेश या स्थापना। तो स्थापना अगर हम देखें तो हो जाएगा राइट आंसर, स्त्रीलिंग स्थापना आपका राइट आंसर। दोस्तों निरक्षर का विलोम क्या हो जाएगा एक बार बता दीजिएगा, निरक्षर का विलोम क्या हो जाएगा, तो आप सभी को याद रखना है साक्षर होता है। निरक्षर का विलोम क्या होता है दोस्तों, साक्षर होता है। आदित्य का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, आदित्य का पर्यायवाची, आदित्य का पर्यायवाची दोस्तों आप सभी को याद रखना है प्रभाकर हो जाएगा, ठीक है। ये सभी सूर्य के हैं आपके, देखें तो प्रभाकर हो जाएगा आपके आदित्य का पर्यायवाची, ठीक है। नेक्स्ट है इंदु का पर्यायवाची क्या है दोस्तों, इंदु का पर्यायवाची सुरेश, राकेश, विश्वामित्र या अखिलेश। इंदु का पर्यायवाची क्या है आपके इनमें से?
करेक्ट है आप सभी का, राकेश हो जाएगा दोस्तों, राकेश, राकेश हो जाएगा इंदु का पर्यायवाची। इंदु का पर्यायवाची क्या है? तो राकेश। सात्विक का विलोम, विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों? सात्विक का विलोम क्या होता है? तामसिक, यथार्थ, मर्त्य या सुश्रद्धा क्या होता है? तामसिक होता है दोस्तों। सात्विक का विलोम क्या होता है? याद रखिएगा, तामसिक होता है दोस्तों सात्विक का विलोम। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है आपके इनमें से? गाय, पहाड़, आम या रामायण। दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञा में आपका आ जाएगा रामायण। व्यक्तिवाचक संज्ञा में आपका आ जाएगा रामायण। ठीक है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? सहारा, सूचीपत्र, सियार या परिषद। दोस्तों परिषद होती है, ठीक है, परिषद अगर हम देखें तो होती है, तो ये क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग हो जाएगा आपके। नेक्स्ट है, जंगम का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों? जंगम का विलोम आप सभी को याद रखना है, जंगम का विलोम होता है दोस्तों स्थावर। जंगम का विलोम आपसे पूछा गया तो क्या होता है? स्थावर होता है दोस्तों जंगम का विलोम। ठीक है, नेक्स्ट है, कृष्ण का पर्यायवाची पूछा गया, माधव, धीवर, वातायन, सठ। माधव होता है दोस्तों कृष्ण का पर्यायवाची, क्या होता है? माधव। कारक के कितने भेद होते हैं? कारक कर्ता ने कर्म को करण से पढ़े हैं ना आप सभी ने, कितने भेद होते हैं? आठ भेद होते हैं दोस्तों। कितने होते हैं? संप्रदान, अपादान, अधिकरण, ये सभी मिला के कितने होते हैं? ये सभी मिला के अगर हम देखें तो आठ भेद होते हैं कारक के। जटिल का विलोम क्या हो जाएगा? जटिल का विलोम कठिन, विषम, गूढ़, सरल है, सरल हो जाएगा। जटिल, जटिल एक तरह से आपका कठिन होता है ना, आपके जटिलता है किसी में अगर हम देखें तो, तो ये अगर हम देखें इसका विलोम बताना था तो आपकी क्या हो जाएगा? सरल हो जाएगा। कर्ण का पर्यायवाची पहला ऑप्शन दिया गया राधे, दूसरा ऑप्शन दिया गया पुंडरीक और हसिकेश और मधुसूदन, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन? पहला ही ऑप्शन अगर हम देखें कर्ण का राधेय, ठीक है, पहला ही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए, बहुत ही शानदार प्रश्न आप सभी के सामने है, कारक आपको पहचानना है, यहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं एग्जाम में। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं किस कारक का चिन्ह है? दोस्तों जब भी आपको अगर शब्द में एक अलगाव का बोध हो, अलग होने का बोध हो, किसी से दूर जाने का प्रतीत हो, हमेशा आप सभी याद रखिएगा उसमें आपको करना है अपादान कारक। वृक्ष से पत्ते गिर रहे हैं तो अलग हो रहे हैं, और किसी चीज़ से अलगाव का बोध हो तो आपको याद रखना है कि अपादान कारक हो जाएगा, आप सभी को याद रखना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न था आपके। चलिए, आरोह का विलोम क्या हो जाएगा? अवरोह, अवतरण, आरोही या अवरोहन। दोस्तों आरोह का विलोम होता है अवरोह, ठीक है, आरोह का विलोम क्या हो जाएगा? तो आप सभी को याद रखना है अवरोह होता है आरोह का विलोम, ठीक है। नेक्स्ट है गंगा का पर्यायवाची। दोस्तों आपसे एग्जाम में भी पूछा गया है, Patwari के एग्जाम में, गंगा का पर्यायवाची क्या है? जानवी, रसना, पयोधनी, शिवपुत्री।
दोस्तों गंगा का पर्यायवाची अगर हम देखें जानवी बोला जाता है। दोस्तों गंगा का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? जानवी अगर हम देखें तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह घर से बाहर गया, और मैंने आपको बताया कि जब भी जब भी आपको देखने को मिले किसी से अलग होने की बात हो, हमेशा आप सभी बिना कुछ सोचे समझे आप आंसर कीजिए। अगर किसी से अलग होने का बोध है तो अपादान ही होगा, ठीक है, अपादान आपका कारक हो जाएगा, ठीक है, अपादान कारक आपका हो जाएगा। दो क्वेश्चन और हैं, उन्हें भी हम कर लेते हैं कि आवृत का विलोम क्या हो जाएगा। आवृत का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों, आप सभी याद रखिएगा, आवृत का विलोम क्या होगा तो आपको याद रखना है अनावृत हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? आवृत का विलोम हो जाएगा अनावृत, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है यहाँ पे कि चंद्रमा का पर्यायवाची क्या है? सुधाकर, नीरज, सुरेश या महेश? सुधाकर, नीरज, सुरेश या महेश। दोस्तों हमारा प्रश्न जो है आपके चल रहा है 49, और अगर हम देखें तो हो जाएगा सुधाकर। चंद्रमा का दोस्तों क्या हो जाएगा पर्यायवाची? सुधाकर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आप सभी के सामने है कि महोत्सव का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? महोधनुत्सव, महोतधनुत्सव, महाधनुत्सव या महाधनुत्सव। दोस्तों महोत्सव का जो संधि विच्छेद होगा ना आपके महाधन उत्सव हो जाएगा। दोस्तों क्या हो जाएगा? महाधन उत्सव हो जाएगा महोत्सव का संधि विच्छेद। दोस्तों ये थे हमारे आज के फिफ्टी पचास पचास प्रश्न आपने कर लिए हैं और ये आपको हेल्पफुल होने वाले हैं Patwari के एग्जाम में भी जिनका भी नहीं हुआ है, और आगे आने वाले जितने भी एग्जाम हैं आपके वहाँ पे ये प्रश्न आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि अगला टारगेट आप सभी के सामने जो हम लेके चल रहे हैं आपके एमपी फॉरेस्ट जेल प्रहरी का एग्जाम, जो आपके मई में 11 मई से आपके शुरुआत होने वाली है, ठीक है। तो आप सभी आपने बेहतर किया Patwari पे, अगला टारगेट आपको जैसे ही रिजल्ट आपने स्कोर अपने देख ही लिए हैं, अब उसके बाद आपको नेक्स्ट टारगेट पे लग जाना है, रुकना नहीं है, चलते रहना है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, एंड आपसे वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि और भी ऐसे ही वीडियो आपको मिलने वाले हैं। Thank you.